Hello students, good morning. Learn twenty four academy में आपका स्वागत है। देखिए स्टूडेंट्स, KVS कंप्यूटर का सिलेबस हमारे द्वारा आपको कंप्लीट कराया जा रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं कहीं ये दस मार्क्स का है, कहीं ये पंद्रह मार्क्स का है, कहीं ये बीस मार्क्स का आपके टॉपिक पूछे जाएंगे। सिलेबस यही का यही रहेगा, ठीक है। तो KVS में अलग-अलग, अ, जो एग्ज़ाम है उसके अकॉर्डिंग ये अलग-अलग नंबर हैं आपके। अब यहाँ देखिए, अ, जो बच्चे नए हैं उनके लिए थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। जो KVS कंप्यूटर है, ये इसके लिए मैंने हमारे चैनल पे एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, जिसमें आपको कहीं कहीं ये राजस्थान सीईटी देखने को मिलेगा कुछ लेक्चर्स पर, तो वो लेक्चर्स भी आपके लिए उतने ही इंपॉर्टेंट है जितना KVS वालों के लिए, ठीक है, बिल्कुल सेम रहेंगे। तो आपको क्या करना है, सारे ही लेक्चर्स देखने हैं, प्लेलिस्ट बना दी गई है, तो वहाँ से आप अपना ये पूरा कंप्यू-, कंप्यूटर का सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ तक देखिए, हमने ये आपका मोबाइल फ़ोन तक ये सारे लेक्चर्स कवर करा दिए थे, जो आपका कितना नाइन्टी नाइन प्रतिशत कोर्स हो गया था एक तरीके से, ठीक है। अब ये एक टॉपिक रह गया था information kiosks वाला, तो ये भी आज हम इसको कंप्लीट करा देंगे, तो उसके साथ ही आपका हंड्रेड परसेंट कंप्यूटर का सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। और ये हमारा लास्ट लेक्चर रहेगा आपके लिए कंप्यूटर का, तो फिर, फिर मिलेंगे कभी किसी और लेक्चर में, ठीक है। तो अभी जो कंप्यूटर वाली KVS की क्लासेस थी ये तो यहाँ तक ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है। और सभी बच्चों को हमारी तरफ से best of luck, good luck, ठीक है। वो बहुत अच्छा परफॉर्म करके आएँ, यही हम आशा करेंगे, और पूरे में से पूरे नंबर लेकर आएँ। और बहुत बच्चों ने बहुत अच्छे रिप्लाई करे, बहुत पॉजिटिव रिप्लाई करे, तो बहुत अच्छा लगा ये सारे लेक्चर्स बनाकर। मुझे खुद पर्सनली बहुत अच्छा लगा। आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं किस लिए बना रहा हूँ, तो बस बच्चों के जो पॉजिटिव, आप लोगों के जो पॉजिटिव रिप्लाई आ रहे थे, इतने अच्छे अच्छे कमेंट आ रहे थे, उसी की वजह से मैंने ये सारे लेक्चर बना दिए। क्योंकि यार जब कोई तारीफ़ करता है तो फिर अच्छा भी लगता है, ठीक है। आ जाइए अब यहाँ पर, ये देखिए, ये KVS कंप्यूटर की टेस्ट सीरीज़ है, इसका ये टाइम टेबल है आपके। ये टोटल टेन टेस्ट रहेंगे, जिसमें पहला टेस्ट हो चुका है सत्रह दो दो हज़ार तेईस को, जिसमें characteristics of computer, computer organisation including RAM ROM पे क्वेश्चन पूछे गए थे। आज इसका टेस्ट होने वाला है आठ दो दो हज़ार तेईस को, है ना, computer software relationship between hardware and software operating system, तो इस पर ये आज रहेगा इसका टेस्ट, ठीक है। फिर उन्नीस तारीख को आपका टेस्ट रहेगा File System and Input Device. उसके बाद में आपको रिवीजन का एक दिन दिया गया है बीस तारीख को। फिर आपको देखो इक्कीस बाईस तेईस को टेस्ट रहेगा, इक्कीस को रहेगा MS-Office, बाईस को रहेगा information technology and Society-Indian IT Act वाले टॉपिक्स पूछे जाएंगे। तेईस तारीख को आपका टेस्ट रहेगा digital signature, e governance, mobile smartphone and information kiosk. तो इस तरीके से क्या है आपका पार्ट्स के अंदर सारी चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी। फिर ये कंप्लीट टेस्ट रहेंगे जिसमें आपको रेगुलर चार दिन तक चलेगा, जिसमें पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस तक, तो जिससे आपकी और तैयारी एडवांस लेवल की हो जाएगी और आप एग्जाम में और लोगों से आ-, आगे निकल जाएंगे, ठीक है। तो और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, जिसको लॉन्च, लॉ-, ज्वाइन करना है वो इस लिंक पे जाके ज्वाइन कर सकता है। इनके लिंक्स वैसे कमेंट सेक्शन में भी दे दिए जाएंगे, तो वहाँ से। और कोई हमें मेल करना चाहे तो learn twenty four academy at the rate Gmail dot com पर मेल भी कर सकता है। इसके अलावा इस टेस्ट सीरीज में एनरोल होने के लिए आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, eight double one double eight one six double one zero, ठीक है। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, तो आप इस पर हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं अगर कोई टेस्ट सीरीज में एनरोल होना चाहता है, ठीक है। कॉल नहीं, सिर्फ व्हाट्सअप अलाउड है। आ जाइए अब देखते हैं information kiosks.
ये देखिए information kiosks, सबसे पहले information kiosks से पहले हमें कियोस्क समझना पड़ेगा, कियोस्क है चीज़, है ना। बिना कियोस्क जाने तो आप information kiosks को कैसे समझेंगे। तो देखो कियोस्क क्या होते हैं, जैसे पुराने ज़माने में एक इस तरीके से खोखे अभी भी मिलते हैं आपको इंडिया में, तो एक छोटे छोटे से ऐसे खोखे से बना देते हैं, है ना। वहाँ पे आप पान, बीड़ी, गुटखा, तम्बाकू ये सब खरीद सकते हैं, तो उन्हीं को ही कियोस्क बोला जाता है। तो वहाँ जब जाते हैं तो आप सिर्फ पान, बीड़ी, गुटखा, तम्बाकू थोड़े लेते हैं, आप बोलते हैं भैया ये गली किस रास्ते जा रही है, ये कहाँ जा रहा है, जाको घर कहाँ है, है ना, इसका घर कहाँ है या उसका घर कहाँ है। इस तरीके से हम इन्फॉर्मेशन लेते हैं ना उससे कि भैया ये राम प्रसाद बिस्मिल यहाँ पर रहता हो कि कहाँ रहता हो, तो वो बताएगा भैया यहाँ ना रहता हो, हमारे पास तो बीड़ी तम्बाकू गुटको ही मिलता हो। तो इस तरीके से ऐसे वो आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि हमारे पास क्या मिल रहा है और ये बंदा यहाँ नहीं रह रहा। तो अब क्या था, ये धीरे धीरे डेवलप हो गया, इस तरीके के फॉर्मेट में डेवलप हो गए, जो आपको क्या है अब इन्फॉर्मेशन ये दे रहे हैं कि कौन सी एयरलाइन जहाँ जिसको लगाया जाएगा उस जगह की इन्फॉर्मेशन देगा। जैसे बस स्टैंड पे लगाएंगे तो बस स्टैंड वाली इन्फॉर्मेशन देगा, ठीक है। आप रेलवे स्टेशन पे लगाएंगे तो रेलवे से रिलेटेड जानकारियाँ देगा। आप एयरपोर्ट पे लगाएंगे तो कौन सी फ्लाइट आ रही है, कौन सी लोकेशन है, कहाँ कहाँ कैंटीन है, कहाँ क्या है, ये सारी इन्फॉर्मेशन ये आपको प्रोवाइड करते हैं। तो ये क्या हो गए, information kiosks हो गए। आ जाइए इनके इतिहास और इनके बारे में जानते हैं, जहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखो पहला स्वयं सेवा, स्वयं सेवा मतलब जो ऑटोमेटिक खुद की खुद से स्वयं चालित हो, ठीक है। इंटरैक्टिव जिसमें किसी बंदे को नहीं बिठाया जाएगा, ये खुद ब खुद ही आपको सारी जानकारी देगा। तो स्वयं सेवा इंटरैक्टिव कियोस्क 1977 में सेवन में अर्बना शैम्पेन में इलिनॉइस विश्वविद्यालय के एक पूर्व मेड छात्र द्वारा लगाया गया था, ठीक है। अब ये पूर्व छात्र का नाम क्या है, इसका नाम है मुरे लप्पे, ठीक है। तो 1997 में अर्बना शैम्पेन में मुरे लप्पे ने क्या था, पहला स्वयं सेवा इंटरैक्टिव कियोस्क लगाया था। तो एक पॉइंट ये याद रख लेना, ठीक है। एग्जाम में अगर आ जाए, वैसे चांसेस देखो कहीं से क्या भी पूछ ले तो हमें तो सब चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो इंडिया में जो information kiosks है इसका कैसे डेवलपमेंट हो रहा है, इसका डेवलपमेंट हो रहा है। हमारा एक प्रोग्राम चल रहा है डिजिटल इंडिया प्रोग्राम, ठीक है, डिजिटल भारत, जिसमें क्या भारत को डिजिटल करना है। तो ये प्रोग्राम कब चालू किया गया था, ये प्रोग्राम 2015 में चालू किया गया था, डिजिटल इंडिया प्रोग्राम, ठीक है। ये ईयर पूछ लें आपसे डिजिटल इंडिया की तो आपको ईयर पता होना चाहिए कि डिजिटल इंडिया प्रोग्राम 2015 में स्टार्ट किया गया था। भारत सरकार की एक पहल है जिसके तहत सरकारी विभागों को, जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स है ना, उनको देश की जनता से जोड़ना है और इसका उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि बिना कागज़ के इस्तेमाल के सरकारी सेवाएं, जो गवर्नमेंट सर्विसेज हैं, गवर्नमेंट प्रोग्राम्स हैं, गवर्नमेंट स्कीम्स हैं, उनको क्या है इलेक्ट्रॉनिक रूप से जनता तक पहुंचा सकें, ठीक है। तो इस योजना का एक उद्देश्य क्या हो गया, ग्रामीण इलाकों को उच्च गति का इंटरनेट के माध्यम से जोड़ना है। और डिजिटल इंडिया के तीन प्रमुख घटक हैं, कौन कौन से, डिजिटल आधारभूत ढांचा, जिस इंफ्रास्ट्रक्चर, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है जिसके अंदर ये information kiosks भी आ जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक रूप से सेवाओं को जनता तक पहुंचाना है। अब ये देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक रूप से तो आपको सर्विस मिल रही है, यहाँ पर अब मान लीजिए गवर्नमेंट की स्कीम्स प्रोग्राम्स ये चलते रहेंगे। आप यहाँ पे जाएंगे कि थोड़ी दो किलोमीटर दूरी पर सरकार की ये वाली योजना चल रही है और तीन किलोमीटर दूर पर ये हॉस्पिटल है या फिर ये मेडिकल डिस्पेंसरी खोली गई है। तो इस तरीके से आपको क्या है, सरकार के द्वारा जो जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो आप इनसे भी मिल सकती है, ठीक है। डिजिटल साक्षरता, जो डिजिटल लिटरेसी है उसको क्या है, बढ़ाना है। आ जाइए, अब देखिए जो डिजिटल इंडिया प्रोग्राम है इसके क्या है, टोटल नाइन पिलर्स हैं। कौन कौन से, आ जाइए यहाँ देखते हैं। Broadband highway, public internet, information for everyone, early harvest programme, universal access, IT for jobs, e Kranti, E governance और इलेक्ट्रॉनिक्स। तो इसमें आप ये देखिए E Governance, ये जो E Governance है हम पीछे भी पढ़ के आए थे, E Governance अलग से टॉपिक था। तो E Governance का मतलब क्या है कि जो सरकार की जितनी भी स्कीम्स हैं, पॉलिसीज़ हैं, प्रोग्राम्स हैं, उसको क्या करना है, इलेक्ट्रॉनिक रूप से जनता तक पहुँचाना है, ठीक है। किसका फ़ायदा लेकर, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी है किसको, जनता को देनी है, किसके थ्रू, इलेक्ट्रॉनिक। यहाँ से मान लीजिए ये इन, ये क्या है, E Governance. E Governance कैसे दिया जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक रूप से। इलेक्ट्रॉनिक के लिए क्या चाहिए होगा, पब्लिक इंटरनेट की जरूरत पड़ेगी। जब आपके पास इंटरनेट होगा तो आप क्या है, इन्फॉर्मेशन दे पाएंगे, और इन्फॉर्मेशन के लिए हम information kiosks को एस्टेब्लिश करेंगे, ठीक है। तो information kiosks का एस्टेब्लिशमेंट किया जाएगा। तो ये डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के तहत ही इस तरीके से इनको एस्टेब्लिश किया जा रहा है। अब देखिए कॉमन सर्विस सेंटर, ये डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के अंदर ही एक टॉपिक है कॉमन सर्विस सेंटर्स को एस्टेब्लिश करना। अब ये कॉमन सर्विस सेंटर क्या है, ये जो information kiosks लगाए जाते हैं ये कॉमन सर्विस सेंटर के तहत ही लगाए जाते हैं, ठीक है। कॉमन सर्विस सेंटर क्या है, भारत सरकार के राष्ट्रीय E Governance प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया एक सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, information communication technology exchange point है, जहाँ पर आप जाएंगे। जैसे मान लीजिए एक्सचेंज पॉइंट क्यों बोला इसको, एक्सचेंज पॉइंट इसलिए बोला कि जिससे आप यहाँ पे खड़े हो जाएंगे तो आप इससे इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करेंगे, ठीक है। आप इससे बोलेंगे, संवाद करेंगे, मतलब ऐसे बोल के तो नहीं, टाइप करके भी कर सकते हैं, हालांकि इसमें अंदर माइक की फैसिलिटी दे रखी है तो आप बोल के भी कर सकते हैं, आजकल तो वो भी अवेलेबल हो गई है, ठीक है। आप जैसे गूगल में बोल के टाइप कर लेते हैं ना, इस तरीके से information kiosks को भी अपग्रेड किया जा रहा है। अब देखिए यहाँ पर एक सीएससी अनिवार्य रूप से, सीएससी मतलब कॉमन सर्विस सेंटर की बात कर रहा है, सीएससी, ठीक है। अनिवार्य रूप से एक व्यक्तिगत कंप्यूटर, एक वायरलेस कनेक्शन और अन्य उपकरणों के साथ एक कियोस्क है। क्या है ये सीएससी, क्या है ये, एक कियोस्क है। यही देखो, चीज़ों को अगर आप होलिस्टिकली एक बार समझ लेंगे तो एग्जाम में किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछे भैया आपका कुछ नहीं होने वाला, क्वेश्चन का ही करवाएंगे, आप पोस्टमार्टम करके बिल्कुल आंसर तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। एक सीएससी अनिवार्य रूप से एक व्यक्तिगत कंप्यूटर, जो पर्सनल कंप्यूटर होता है, या फिर एक वायरलेस कनेक्शन और एक अन्य उपकरण के साथ एक कियोस्क है, और कंप्यूटर और इंटरनेट एक्सचेंज के माध्यम से सीएससी, E Governance, शिक्षा, स्वास्थ्य, टेलीमेडिसिन, मनोरंजन, अन्य सरकारी और निजी सेवाओं से संबंधित मल्टीमीडिया सामग्री प्रदान करता है। तो यहाँ आप जाइए, यह आपको बहुत सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड कर रहा है, जहाँ पे आप खड़े होकर इंफॉर्मेशन का एक्सचेंज कर सकते हैं, आदान प्रदान कर सकते हैं। अब देखिए इसी के अंदर सामान्य सेवा केंद्र के नेटवर्क का तेज़ी से विस्तार हो रहा है। ये थोड़ी सी डिजिटल इंडिया के बारे में इंफॉर्मेशन दी थी है, क्योंकि इसी इस जैसे जैसे डिजिटल इंडिया का विस्तार होगा वैसे वैसे ही information kiosks भी डेवलप करने, डेवलप होंगे, मतलब जो अपग्रेडेड फेज वाले होंगे उनको एस्टेब्लिश किया जाएगा। देखो डीजी गांव डिजिटल विलेज की परिकल्पना एक ऐसे जुड़े हुए गांव के रूप में है जहां नागरिक विभिन्न ई सेवाओं का लाभ उठा सके। अब ये नागरिक ई सेवाओं का लाभ कैसे उठाएगा? ये information kiosks पे जाएगा, यहाँ देखेगा, अच्छा मुझे रजिस्ट्रेशन करना है, वो अपना रजिस्ट्रेशन भी यहाँ से कर सकता है, इन्फॉर्मेशन भी ले सकता है, ठीक है। तो ये सारे काम कहाँ से हो रहे हैं? यहाँ से हो रहे हैं। ये एक तरीके से थोड़ा थोड़ा कहीं आपने देखा होगा जो एटीएम मशीन होती है ना, उसी तरीके के ये दिखाई देते हैं गांव में तो, ठीक है। क्योंकि ये क्या है, सिर्फ इन्फॉर्मेशन देने के लिए होते हैं, ये मल्टीपर्पज़ यूज़ के लिए होते हैं गांव में। तो वहाँ पर क्या होता है, उसमें एटीएम भी घुसा देते हैं, उसके अंदर आप ई मित्र भी घुसा देते हैं जिससे आप अपना फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे काम होते हैं उसमें। आप उसके अंदर पासपोर्ट प्रिंट कर सकते हैं, पासपोर्ट तो क्या आपकी जो पासबुक होती है बैंकों की उसके प्रिंट ले सकते हैं। जैसे आपके कोई बैंक बैलेंस और ये सारी चीज़ें जाननी है तो वो सारी चीज़ें जानी जा सकती हैं। इन डीजी गाँवों को सामुदायिक भागीदारी के माध्यम से ग्रामीण उद्यम को बढ़ावा देना, ग्रामीण क्षमताओं को आजीविका को निर्म सॉरी आजीविका निर्माण को बढ़ावा देने व परिवर्तन एजेंटों के रूप में पेश किया गया है। जो पीछे पहले क्या होते थे, यहाँ पे बीच में एजेंट होते थे, तो उनको हटाकर अब डायरेक्ट ही इस तरह की फैसिलिटी दी जा रही है। जिस जैसे जैसे लोग क्या है लिटरेट होंगे तो वो इन सब चीज़ों का भी इस्तेमाल आसानी से कर पाएंगे। अब देखिए डीजी गाँव को सोलर लाइटिंग सुविधा, LED assembly unit, sanitary napkin है ना, प्रोडक्शन यूनिट, वाईफाई चौपाल से लैस किया जा रहा है। अब जो वाईफाई चौपाल रहेगी तो ये वाईफाई चौपाल जो रहेगी इसके अंदर बिना ये डिजिटल इक्विपमेंट्स लगाए क्या ये सक्सेसफुल हो जाएगी, है ना। तो ये सारी चीज़ें भी लगानी पड़ेंगी। जैसे मान लीजिए हर किसी के पास मोबाइल फ़ोन नहीं होता, कंप्यूटर नहीं होता, तो वो इन चीज़ों का इस्तेमाल करके इन जो जानकारी लेनी है उसको रिसीव कर सकता है और जो जानकारी अपनी कुछ फीडबैक देने हैं तो वो गवर्नमेंट तक इनके थ्रू पहुँचा सकता है। अब देखिए सरकारी उपयोग, जो information kiosks है इसका इस्तेमाल कहाँ हो रहा है। सरकार क्या है, गवर्नमेंट अपनी पॉलिसीज़ जो भी प्रोग्राम्स है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, उनको जनता तक पहुंचाने के लिए या फिर उनसे कोई फीडबैक लेने के लिए इन information kiosks का एस्टेब्लिशमेंट कर रही है। अब आ जाइए इसमें आगे देखते हैं। देखो कई देशों ने ऐतिहासिक रूप से विभिन्न उद्देश्यों के लिए डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करने के लिए क्योस्क की राष्ट्रव्यापी स्थापना को लागू किया। इसके तहत बड़े पैमाने पर प्रतिष्ठानों का एक उदाहरण कहाँ मिलता है, यूनाइटेड किंगडम में देखने को मिलता है। अब देखिए ये यूके था, इसने हमें कितना कितने साल गुलाम बना के रखा। देखिए ये जो सबसे पहला बंदा जो इंडिया में आया था वो कब आया था, 1498 में आया था, जिसका नाम क्या था, वास्को डी गामा था, ठीक है। परंतु इससे पहले भी एक बंदा चला था जो इंडिया की खोज करने निकला था, है ना, फोर्टीन ये 1492, ठीक है, 1492 में चला था। उसका नाम क्या था, कोलंबस निकेटर, और वो इंडिया की जगह कहाँ पहुंच गया था, अमेरिका पहुंच गया था, ठीक है। तो ये तो चला गया था वेस्ट की तरफ और ये चला ये आया था कोलंबस निकेटर ईस्ट की तरफ ढूंढते ढूंढते, है ना। तो इसने इंडिया की खोज कर ली थी 1498 में, और फिर वहाँ से धीरे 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 हमारे देश को गुलाम बनाया गया और 1947 तक हमारा देश गुलाम रहा। ये सब आप सब जानते होंगे, ठीक है। हिस्ट्री के टॉपिक्स बाद में पढ़ा देंगे, अभी यहाँ आ जाइए। जहाँ नौकरी चाहने वालों को रोजगार खोजने की सहायता के लिए हजारों विशेष उद्देश्य के क्योस्क उपलब्ध कराए गए थे यूके के अंदर। तो ये जो क्योस्क है, अगर किसी को जॉब से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है तो वो इन क्योस्क के माध्यम से वो इन्फॉर्मेशन ले सकता था। तो ये वाला कुछ ऑब्जेक्टिव था वहाँ पर। तो क्या है, जो भी क्योस्क एस्टेब्लिश किया जाता है ना, उसके अपने पर्टिकुलर क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। जैसे जिस जगह पर, जैसे मान लीजिए आपने इसको रेलवे स्टेशन पे लगाया तो रेलवे स्टेशन पे आप क्या इन्फॉर्मेशन लेंगे कि भैया यहाँ पास में कौन सा होटल होगा, है ना, टिकट कितने रुपए की होगी, कौन सी टिकट आप कहाँ से बुक कर सकते हैं, कौन से देख सकते हैं, या फिर कौन से प्लेटफॉर्म पे कौन सी ट्रेन आएगी। तो इस तरीके से जो इन्फॉर्मेशन होती है उस वो ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए ही इन क्योस्क को लगाया जाता है। और ये जो क्योस्क होते हैं ये क्या होते हैं, ये एक स्क्रीन होती है, इसमें कीबोर्ड होता है, तो आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। तो इनको फोटो फिगर देख लीजिए, कुछ कैसे भी क्वेश्चन बनाएंगे। अगर आपको सब आपने सारी चीज़ देखी है तो आप इनका बारे में समझ जाएंगे। इसमें वैसे क्वेश्चन स्टेटमेंट वाइज वाले बनेंगे और इसके नीचे चार इसके स्टेटमेंट लिखे होंगे, है ना। फैक्ट्स तो बहुत ही कम पूछे जा सकते हैं इसमें, परंतु स्टेटमेंट पर इस पर हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा जाएगा जहाँ तक मुझे लगता है। देखो डाक सेवा के कई उपयोगों में स्वयं सेवा के लिए स्वचालित कियोस्क है, है ना। वृद्ध वृद्ध व्यवस्था पेंशन के लिए पाँच हज़ार से अधिक रोगियों को रोगी कियोस्क लगाए गए हैं। जो क्या होगा, जो रोगी हैं उनको इन्फॉर्मेशन देगा। भारत में डिजिटल कियोस्क का उपयोग विभिन्न उद्देश्यों के लिए किया जाता है। डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करने के लिए हम क्या करते हैं, इंडिया में इन कियोस्क का इस्तेमाल करते हैं। अब उद्योगों में, है ना, इंडस्ट्रीज़ में भी इनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। अनुमान लगाया गया अकेले अमेरिका और कनाडा में ही बारह लाख से ज़्यादा कियोस्क टर्मिनल एस्टेब्लिश कर दिए गए थे, ठीक है, कर दिए गए थे तो है ही अब वहाँ पर। आ जाइए नेक्स्ट। अब देखिए कियोस्क के प्रकार, यहाँ पे देखिए कियोस्क के टाइप किस किस कैसे हो सकते हैं। देखो टेली कियोस्क, टेली कियोस्क कैसा होता है, टेली कियोस्क होता है जिसमें आप क्या है, ये एक तरीके से टेलीफोन बूथ होते थे, ठीक है, जो टेलीफोन बूथ होते थे उससे अपग्रेडेड है। यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, यहाँ पर आपके सामने एक डिजिटल स्क्रीन भी लगी हुई है और साथ में टेलीफोन की सुविधा भी दी गई है। तो इसको क्या बोला गया, टेली टेली वो कियोस्क बोला गया है, ठीक है। इसमें आप ईमेल, फैक्स, एसएमएस और टेलीफोन जैसे जो भी आपकी डिमांड है उस अकॉर्डिंग आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर जैसे मान लो आपको फैक्स भेजना है तो आप फैक्स कर सकते थे। आजकल अब ये आपको दिखाई नहीं देंगे ज़्यादा, ठीक है। अब क्या होगा, इनकी जगह पे डिजिटल कियोस्क ने इनकी जगह ले ली है। वित्तीय सेवा कियोस्क जो फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करते हैं, कुछ तरीके से एटीएम मशीन जिसे आपको दिखाई देंगे, है ना। आ जाइए यहाँ पे फोटो कियोस्क। फोटो कियोस्क का काम क्या होता है, ये आपको फ़ोटो प्रिंट करने में सहायता होते हैं। जो जैसे मान लीजिए आपको कोई फ़ोटो आपको प्रिंट करवानी है तो यहाँ जाइए, इस कियोस्क से आप फ़ोटो, जैसे आपकी फ़ोटो खींच लेगा और आपको एक प्रिंटेड फ़ोटो दे देगा। इसमें भी दो तरीके होते हैं, एक होगा डिजिटल ऑर्डर स्टेशन, है ना। इसमें अगर आपको बहुत अच्छी क्वालिटी की तो आप इसमें डिजिटल ऑर्डर लगा के जाएंगे, थोड़ी देर बाद आएंगे तो ये फ़ोटो प्रिंट करके रखेगा। दूसरा होता है इंस्टेंट, इसमें एक बंदा भी हो सकता है, ठीक है। अब जो इंस्टेंट प्रिंट स्टेशन स्टेशन, ठीक है, तो इंस्टेंट प्रिंट स्टेशन में क्या होगा, आप जैसे ही इसमें कमांड डालेंगे आपकी प्रिंट यहाँ से तुरंत निकल के आ जाएगी, परंतु इसकी क्वालिटी क्या होती है, थोड़ी कम होती है, हल्की होती है। जैसे ये मान लीजिए डिजिटल ऑर्डर स्टेशन ऐसे ही हो गया, जैसे आप फोटो कॉपी वाले बंदे पे गए जो जिसने पूरा का पूरा सेटअप लगा रखा है, तो बहुत अच्छी क्वालिटी की फ़ोटो देगा। और यह प्रिंटर जो फोटो, ये जो फोटो कॉपी मशीन्स होती हैं, जो जहाँ पे आप डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटोकॉपी कराते हैं ना सिंपल से, तो वो एक छोटा सा सस्ता सा प्रिंटर रखता है, उसमें कभी भी बहुत अच्छी क्वालिटी की वो नहीं आती है, फ़ोटोज़ नहीं आती है, है ना। जो अपन जो कैमरे से फ़ोटो खिंचवा के आते हैं तो वो क्या है, डिजिटल मशीनें होती हैं उनकी बहुत अच्छी अच्छी, तो वो उससे क्या है आपकी फ़ोटो जब प्रिंट करते हैं तो बहुत सुंदर फ़ोटो निकल कर आती है। तो ये वाले डिजिटल ऑर्डर क्या हो गए, फोटो कियोस्क हो गए, और ये इंस्टेंट प्रिंट स्टेशन हो गए, इनको फोटो कियोस्क बोला गया। बस एग्जाम्पल है, इनको सुन लीजिए, सुनने में क्या जा रहा है, ठीक है। इंटरनेट कियोस्क, अब इंटरनेट कियोस्क क्या है, जैसे मान लीजिए किसी को इंटरनेट की आवश्यकता है, कोई किसी को मेल भेजना है या फिर कुछ जानकारी लेनी है या फिर कोई रिजल्ट देखना है, तो इंटरनेट कियोस्क पे जाके वो जानकारी ले सकता है। तो इस तरह के कियोस्क क्या है, इंडिया में डेवलप कर रहे हैं धीरे धीरे। अब टिकट कियोस्क, यहाँ से क्या है, अपनी टिकट ले सकते हैं। अगर आपको कोई टिकट चाहिए, कोई मनोरंजन पार्क है या फिर कोई रेलवे बस स्टेशन, कहीं पर भी आपको टिकट चाहिए तो आप वहाँ जाइए। जैसे जैसे आप कोड दीजिए कि पाँच बंदे हैं, पाँच जनों की टिकट, तो वो प्रिंट अपने आप होकर आ जाएगी सामने, उधर पीछे की तरफ कोई बंदा नहीं होता। अब अब देखिए स्टूडेंट, सूचना कियोस्क। देखो सूचना कियोस्क का मतलब क्या है, सूचना कियोस्क का मतलब है ये आपको प्रोवाइड कराएगा इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन किस प्रकार की होगी, ये इन्फॉर्मेशन किसी भी प्रकार की हो सकती है। इसके ऑब्जेक्टिव्स अलग-अलग तरीके से डिफाइन किए जाएंगे। जैसे रेलवे स्टेशन पे लगाया गया तो ये रेलवे से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देगा, या फिर उसके आसपास की एरिया। बस स्टैंड पे लगाएंगे तो बस टिकटिंग करेगा। आपने किसी होटल, पार्क, इसके बाहर इसको लगा दिया तो उससे रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन देगा, ठीक है। आपने इसे एयरपोर्ट पे लगाया तो एयरपोर्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देगा। आपने किसी गवर्नमेंट ऑफिस के बाहर इसको लगा दिया तो क्या करेगा, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से रिलेटेड, उस ऑफिस से रिलेटेड जो जो जानकारी है आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो वो प्रोवाइड कराएगा। तो information Kiosks क्या है, मल्टीपर्पज़ यूज़ के लिए होते हैं और ये पर्ट ये स्पेशलाइज्ड होते हैं जनरली, ठीक है। स्पेशलाइज ऐसे कि जहाँ पर इसको लगाया जाता है उस वो इसकी खासियत बन जाती है। जिस जगह पर आप इसको लगाएंगे तो उस, उस से रिलेटेड ही आपको इन्फॉर्मेशन देगा। जैसे मान लीजिए कोई इवेंट हो रहा है, ठीक है, एक इवेंट हो रहा है मोबाइल कंपनीज का, मोबाइल फ़ोन का, और उसके, उसके जैसे ही गेट पे आप घुसेंगे तो वहाँ पर आपको इस तरीके से बड़े-बड़े बैनर दिखाई देंगे, information Kiosks लगे दिखाई देंगे, ठीक है। अब ये जो information Kiosks है तो ये आपको किस चीज़ की इन्फॉर्मेशन देंगे, मोबाइल फ़ोन की इन्फॉर्मेशन देंगे, उनके स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताएंगे, ठीक है। उनसे रिलेटेड जो भी डेटा होगा, प्राइस, पॉलिसी, या फिर आप उसमें घुसकर उसके फ़ोन को देख सकते हैं, आगे पीछे उसके डायमेंशंस को चेक कर सकते हैं, फ़ोन किस तरीके से आगे से काम करेगा। तो आप ये जानकारी कैसे ले रहे हैं, ये information Kiosks आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करा रहा है। तो ये एक तरीके से इंटरैक्टिव कियोस्क भी हो जाते हैं, ठीक है। Information Kiosks क्या हो जाते हैं, इंटरैक्टिव कियोस्क हो जाते हैं। इन्फॉर्मेशन तो ये आपको दे रहे हैं, उसके बाद में आप इसे फीडबैक भी दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए उसने क्वेश्चन पूछ लिया, लास्ट में जाते थे thank you very much, how do you like our service, तो फिर आपने उसमें सर्विस के बारे में दिया वेरी पुअर सर्विस, ठीक है। आपको अच्छी नहीं लगी सर्विस तो आपने वेरी पुअर लिख दिया, आपको अच्छी लगी तो आपने वेरी गुड लिख दिया। जो भी आप करें तो आपने क्या करा, संवाद सा कर लिया, एक तरीके से फीडबैक हो जाना, वो फिर इंटरेक्शन हो जाता है, ठीक है। जब तक वो आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है तब तक क्या हो जाता है, वो आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है। अब जैसे मान लीजिए किसी गवर्नमेंट के उस पर information Kiosks वाले पे जाएंगे तो वो किस तरीके से इन्फॉर्मेशन देगा, जो सी एस सी जो गवर्नमेंट एस्टेब्लिश करती है, तो सिटीजन सर्विस सेंटर, तो उसमें क्या होगा, व्हाट्स नियर बाय, ठीक है। आप यहाँ पे जाएंगे तो आप ये देखेंगे मेरे नियर बाय कौन सी चीज़ है इनमें से, तो आप देखेंगे जैसे मान लीजिए आपको नियर बाय जाना है hotel, restaurant, police station, telephone booth line, ठीक है, पब्लिक सर्विस मतलब पब्लिक टॉयलेट्स जो होते हैं उनके बारे में आपको जानकारी चाहिए, तो आप इसके information kiosks के माध्यम से ये जान सकते हैं कि मेरे नियर बाय कौन कौन सी सर्विसेज अवेलेबल है। जैसे मान लीजिए आप किसी सिटी में पहुँच गए, जैसे जयपुर सिटी में पहुँच गए हैं, तो आप जयपुर सिटी से के बारे में जानना चाहते हैं कि हवा महल का इतिहास क्या है, तो वो जान लीजिए। नाहरगढ़ फोर्ट का इतिहास जानना चाहते हैं या फिर उससे रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं वो जान सकते हैं। जयपुर को कब बसाया गया था, 1727 में बसाया गया था। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन कहाँ है, सिटी इन्फॉर्मेशन से आपको मिल जाती है। सर्विस रिक्वेस्ट, जैसे मान लीजिए आप कोई सर्विस रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, कोई मान लीजिए कोई इन्फॉर्मेशन जो यहाँ अवेलेबल नहीं है उसके लिए आप सर्विस डालना चाहते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड कराई जाए, तो वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी जाएगी आपको। जैसे मान लीजिए ए प्लेस से बी प्लेस पे जाना है, ठीक है, तो आपको कोई ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल बुक करना है तो वो भी कर सकते हैं। इस तरह की सुविधाएं कौन दे रहा है, ये information kiosks आपको प्रोवाइड करा रहा है। तो देखिए स्टूडेंट्स, एक पॉइंट रह गया था, चलो वो और बता देता हूँ आपको वापस से, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फ्लो फ्लो में याद नहीं रहा था। अब देखिए कॉमन सर्विस सेंटर, ठीक है, कॉमन सर्विस सेंटर, ये जो सी एस सी है ये भारत सरकार के राष्ट्रीय E-Governance प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया एक सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी एक्सेस पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला पॉइंट क्या बनता है, ये कॉमन सर्विस सेंटर है किसके तहत एस्टेब्लिश किए गए हैं, तो राष्ट्रीय E-Governance प्रोजेक्ट, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ इंग्लिश में, नेशनल E-Governance प्रोजेक्ट, ठीक है, नेशनल E-Governance प्रोजेक्ट के तहत इनको एस्टेब्लिश किया गया। तो ये नेशनल E-Governance प्रोजेक्ट कब चलाया गया था, ये चलाया गया था वर्ष 2003 से 2007 के बीच में, ठीक है। तो ये चलाया गया था, आपको ये ईयर्स भी याद रखना है ना, वर्ष 2003 से 2007 याद रखना है नेशनल E-Governance प्रोजेक्ट के लिए, क्योंकि E-Governance आपका एक टॉपिक है तो यहाँ से आपके पूछा जा सकता है। अब यहाँ देखिए जो राष्ट्रीय E-Governance प्रोजेक्ट के तहत आपका क्या है sir, common service centres establish किए गए हैं, ठीक है। अब इसकी के साथ में यहाँ पर एक प्रोजेक्ट चलाया गया जिसका नाम है स्वान, एस डब्ल्यू ए एन, ठीक है। अब स्वान की फुल फॉर्म क्या है, स्वान की फुल फॉर्म है स्टेट वाइड एरिया नेटवर्क। जिस तरीके से आपने ये जानते होंगे कि एक होता है लैन, ठीक है, एक होता है मैन और तीसरा होता है वैन, है ना। ये होता है लोकल एरिया नेटवर्क, मैन होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और वाइड एरिया नेटवर्क जो पूरे दुनिया भर को कनेक्ट करता है। वाइड तो सबसे बड़ा हो गया। लोकल एरिया नेटवर्क जैसे मान लीजिए किसी होटल, कोई कॉलेज, कोई बिल्डिंग, वहाँ पे एस्टेब्लिश किए जाते हैं, ठीक है। MAN metropolitan area, metropolitan city के अंदर एस्टेब्लिश किया जाता है, जो काफ़ी बहुत सारे लैन से मिलकर मैन बना होता है। जैसे मान लीजिए ये एक एरिया हो गया लोकल एरिया, ये एक स्कूल हो गया, ये कॉलेज हो गया, तो इन सब के अलग अलग आपने क्या एस्टेब्लिश कर दिया, लैन एस्टेब्लिश कर दिए, है ना। अब ये लैन क्या करेंगे, बड़े बड़े क्षेत्र में फैलाएंगे, तो आप इनको मेन कर देंगे, ठीक है। बहुत सारे लैन को मिला के मैन बोल देंगे और बहुत सारे मैनों को मिला के सभी को वैन बोला जाता है। वैन का मतलब होता है वाइड एरिया नेटवर्क, ये रहा वाइड एरिया नेटवर्क। तो इस स्वान प्रोजेक्ट क्या हो गया, स्टेट का एक वाइड एरिया नेटवर्क एस्टेब्लिश किया जाएगा जिसके अंदर information kiosk एस्टेब्लिश किए जाएंगे। और ये भी किसके थ्रू हो रहा है, ये भी नेशनल E-Governance प्रोजेक्ट के थ्रू ही हो रहा है। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये आपका नेशनल वो ई नेशनल तो क्या information kiosk वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। तो फिर गाइज मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में तो क्या ही है, ठीक है, अब तो आपके एग्जाम आ गया है। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपने जितने भी पॉजिटिव कमेंट्स किए, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स किए, और आपके कमेंट्स पढ़ के, आपके रिप्लाई पढ़ के बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, ठीक है। आप जो इतने प्यार से इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करें ना यार, उनकी अनवैल्यूबल हैं वो, ठीक है। और बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा मतलब दिल से thanks सभी को, और सभी को बेस्ट ऑफ लक, बहुत अच्छा करके आएँ, ठीक है। बस यही आशा रहेगी कि आप सब बहुत बहुत अच्छे से मेहनत करें और सब लोगों की जॉब लग जाए, यही मेरा टारगेट रहा और यही सब आप चीज़ों के लिए है। और आपने जो जो पॉजिटिव कमेंट्स किए थे तो यार वो तो अनवैल्यू, वो अनवैल्यूबल हैं, वो बहुत ही मतलब उनकी कोई प्राइसलेस है, ठीक है, ठीक है। <laughs> मतलब बहुत अच्छे थे यार, बहुत मतलब अच्छा लगता था पढ़ सुनकर पढ़कर उनको बारे में। तो फिर गाइज मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय। नेक्स्ट लेक्चर किसी और चीज़ पर आएगा, ठीक है, बाय। ये हो गया आपका कंप्लीट। जाते जाते तो क्वेश्चन तो क्या ही पूछूं, <laughs> ठीक है, चलो बाय।